अगर भाहियों आप नहीं गाये लेने के इच्छुक हैं और आपको गायों के बारे में कम जानकारी है तो यह वीडियो स्पेसल आपके लिए ही बनाए चलिए देखते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे ताकि आपको गायों से रिलेटेड नहीं नहीं वीडियो मिलती रहें अगर भाहियों आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है इसका मतलब आप कोई ना कोई भारतिया नसल की गाये कोई क्यों चुना क्योंकि भार की नसल की गाये जो अमरिक तो चलिए वीडियो के शुरू करते हैं मैं इस वीडियो में आपको एक लिष्ट दूँगा ये गाय अगर आप अगर आप गाय लेने के चुका तो इनहीं में से गाय लीजे अगर फार्म करने के चुका तो भी नहीं में से लीजे ये आपको बहुत फाइदा दे के जाएंग तो नमबर वन पर है गिर, नमबर दो पर है साईवाल, नमबर तीन पर है कांकरेज, नमबर चैर पर है थार पारकर, और नमबर पाँच पर है अपनी हर्याना नसल की गाहे तो भाईो मैं इनके पिछे रिजन बताता हूँ, नमबर वन पर गिर क्यों है? गिर सबसे ज़्यादा दूद देती है अगर एवरेज लगाएं तो 95% जो गिर होती है वो बियाने के बाद कम से कम 12 लिटर से उपर दूद देती है, कम से कम भाईों, 12 लिटर से उपर दूद द होती है सबसे जादा फैत देने वाले गाए इसकर एक प्रसेंटमड निकल्वा सकते हैं पांच से छह परशेंट के बीच में सका बाएप जबकि अतर नोबर पराते हैं कांक एगर आपने कभी ओन-lain वीडियो देखा था यतारे हो दुनिया के उन्रается और इन सभी गाय में सबसे कम कीमत पर भी पढ़ेगी आपको अगले इस लिस्ट में अगले नमपर पर रहा है थार पारकर जो खूब जूरती के लिए सबसे ज्यादा खूब जूरती के लिए बहुत मसूर है यह डिजीज रेजिस्टन्ट काव होती है मतलब इसके कैटल में आपको बहुती कम बीमारियां मिलेंगी और यह हाई मिल्ड हाई मिल्क कैपेस्टी वाली काव भी होती है अगले नमबर पर आती है हर्याना नसल की गाय इसके अंदर सबसे ज्यादा खूबियां यह तिन सो दिनों तक दूद देती हैं ज्यादा स्तापमान को सेहन कर सकती है ने ज्यादा शक्टी सालियो होती हैं इनकी बोडी का हर एक पार्ट बिल्कुल जैसे बगवान ने जग जाच के बनाया होता है इनका बोडी का हर एक पार्ट बहुत कम यह मिलेगी भरना नमबर वन पर मुझे लगता है नंबर वन पर रियाना नसल को आना चीह लेगिन पता निये नंबर फाइफ पर क्यों है वीडियो देखने लिए शुक्रिया